So the concept is the box model friends. Concept को प्रॉपरली देखो आप, मैं जो आपको थ्योरेटिकल पार्ट समझाने जा रहा हूँ, उसके बाद इसके, इसका जो डेमोन्स्ट्रेशन है वो भी मैं आपको देने वाला हूँ, राइट। तो कॉन्सेप्ट है द Box Model, राइट। अभी Box Model क्या होता है फ्रेंड्स? मल्टीपल HTML element जो होते हैं फ्रेंड्स, जो मल्टीपल HTML elements है, कौन कौन से है मल्टीपल HTML elements? वो है H1 tag, सभी को पता है H1 tag है, और कौन है? स्पैन टैग है, स्पैन टैग है, और कौन है? डिव टैग है फ्रेंड्स। ये मल्टीपल HTML elements है। और कौन से है? एंकर टैग है। These are the multiple HTML elements. अब ये जो HTML element होते हैं ना, इनको Box Model से रिप्रेजेंट किया जाता है फ्रेंड्स। सपोज मैंने let us H1 tag लिया, तो H1 tag is a HTML element, तो इस H1 tag को एक Box Model से रिप्रेजेंट किया जाएगा फ्रेंड्स। तो आप बोलोगे कैसे? तो एक ऐसा बॉक्स रहेगा, राइट। इस बॉक्स के अंदर ये HTML element, for example ये जो बॉक्स है ना, ये बॉक्स मीन्स है HTML element, this box means this H1 element, this box mean this H1 element, right. अब ये बॉक्स के कुछ पार्ट होते हैं फ्रेंड्स। ये जो बॉक्स होता है ना, इस बॉक्स के अंदर कुछ सब बॉक्स होते हैं। जैसे कि मैं आपको बताना चाहता हूँ, पहला जो बॉक्स होता है फ्रेंड, इसके अंदर देखो फ्रेंड्स, इस बॉक्स के अंदर कुछ सब बॉक्स भी होते हैं। तो पहला जो बॉक्स है उस बॉक्स को बोला जाएगा, इसके अंदर का जो कोर बॉक्स है उसको बोला जाएगा कंटेंट फ्रेंड्स। इसके अंदर के बॉक्स को बोला जाएगा कंटेंट। कंटेंट ये समझना है आपको, इसको कंटेंट बोला जाएगा। कंटेंट के बाद और उसके ऊपर एक बॉक्स आता है फ्रेंड्स, उसके ऊपर एक और बॉक्स आता है, उसका बोला जाता है पैडिंग फ्रेंड्स, इसको बोला जाता है पैडिंग। इसके ऊपर एक और बॉक्स रहता है फ्रेंड्स, उसको बोला जाता है बॉर्डर। फ्रेंड्स देखो, इसके ऊपर और एक बॉक्स रहता है, इस बॉक्स को बोला जाता है बॉर्डर फ्रेंड्स, इसको क्या बोला जाएगा? बॉर्डर, राइट। ये आपने समझना है यहाँ पे। और जो लास्ट वाला बॉक्स है, जो लास्ट वाला बॉक्स है इसको बोला जाता है मार्जिन, ठीक है। ये जो लास्ट वाला बॉक्स है इसको मार्जिन बोला जाता है फ्रेंड्स, राइट। तो कोई भी जो HTML element है, कोई भी HTML, HTML element, या तो H1 tag हो या H2 tag हो या स्पैन टैग हो, कोई भी, इसको इस Box Model से रिप्रेजेंट किया जाता है फ्रेंड्स। ये जो Box Model है ना, इससे उस HTML को रिप्रेजेंट किया जाता है, उस HTML element को। ये आपने यहाँ पे समझना है, ठीक है। तो आपने एक और बात समझनी है कि इसमें का हर एक कंपोनेंट जो है, अब इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले मैंने फिर से यहाँ पे वो बॉक्स ड्रॉ किया फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत बड़ा एक बॉक्स मैंने ड्रॉ किया यहाँ पे ऐसे, जैसे कि आप देख रहे हो, राइट।
तो ये वाला आपका बॉक्स है, ओके। फिर से मैं आपको एक बार बताऊंगा, ठीक है। एचटीएमएल एलिमेंट्स इस बॉक्स के अंदर हम रिप्रेजेंट करते हैं और जो सबसे अंदर का रहता है इसको क्या बोला जाता है फ्रेंड्स, मैं एक बार और लिखता है यहाँ पे, आपको समझना होगा ये, इसको बोला जाता है कंटेंट, इसको कंटेंट बोला जाता है, हमेशा याद में रखना। कोई भी एच कोई भी एचटीएमएल एलिमेंट्स इस Box Model से रिप्रेजेंट किया जाता है, कोई भी एच वन, कोई भी एचटीएमएल एलिमेंट, राइट, या तो एच वन टैग हो या एच टू टैग हो या डिव टैग हो, स्पैन टैग हो, कोई भी एचटीएमएल एलिमेंट, तो वो एक बॉक्स, ये Box Model से रिप्रेजेंट किया जाता है। Box Model के लेयर्स होती है, पहले लेयर को बोला जाता है कंटेंट, दूसरे लेयर को बोला जाता है पैडिंग फ्रेंड्स, दूसरे लेयर को बोला जाता है पैडिंग, थर्ड लेयर को बोला जाता है फ्रेंड्स बॉर्डर। फ्रेंड्स यहाँ पे देखो मैं लिख रहा हूं बॉर्डर, और जो लास्ट एलिमेंट है उसको बोला जाता है मार्जिन, मार्जिन। तो इसको S, ये एचटीएमएल एलिमेंट कुछ इस तरह से रिप्रेजेंट किया जाता है फ्रेंड्स, राइट। अब इसमें का हर एक एलिमेंट का कुछ, अ, मकसद है, है ना। तो सबसे पहले आपको मैं बताना चाहता हूं, ये जो मार्जिन दिख रहा है आपको, मार्जिन पार्ट मीन्स कौन सा, ये जो मार्जिन पार्ट दिख रहा है, तो ये मार्जिन क्या होता है, तो मार्जिन होता है जो बॉर्डर है फ्रेंड्स, जो एचटीएमएल एलिमेंट बॉर्डर है, ये दिख रहा है आपको बॉर्डर फ्रेंड्स। तो ये जो एज है बॉर्डर और मार्जिन के बीच में की जो एज है, हाँ, the edge of page to border friend, HTML page जो होता है ना, ऐसा ऐसा पूरा एचटीएमएल पेज होता है, एचटीएमएल पेज है सपोज ये आपका, तो एचटीएमएल पेज में देखो फ्रेंड्स, एचटीएमएल पेज मींस आपके ब्राउजर पे आप जो देखते हो, ब्राउजर जब अपन ओपन करते हैं ना, गूगल क्रोम या मोजिला फायरफॉक्स, ये जो ब्राउजर का पेज आपको दिखता है, तो पेज और ये मार्जिन का जो, अ, पेज और ये जो है ना डिस्टेंस, बॉर्डर का डिस्टेंस फ्रेंड्स, पेज और बॉर्डर का डिस्टेंस है, पेज एचटीएमएल पेज है ये आपका, एचटीएमएल पेज है ना, एचटीएमएल पेज जो है, तो ये पेज और ये जो बॉर्डर है, पेज और बॉर्डर का जो डिस्टेंस है, जो एरिया है, उसको मार्जिन बोला जाता है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स समझ लेना है आपको, एचटीएमएल जो पेज है आपका, तो एचटीएमएल पेज में, एचटीएमएल पेज में जो भी आपका एच वन एलिमेंट है, पूरा एच वन एलिमेंट है, तो इसकी जो लेयर्स है फ्रेंड्स, तो उसमें ये बॉर्डर है, ये देखो यहाँ पे बॉर्डर स्टार्ट हुई है, देखो फ्रेंड्स यहाँ पे बॉर्डर है ना, नहीं बॉर्डर, तो ये जो बॉर्डर है, तो एचटीएमएल पेज से लेके इस बॉर्डर के डिस्टेंस को बोला जाता है फ्रेंड्स, इसको बोला जाता है मार्जिन, समझ लेना। या तो फॉर एग्जांपल ये हो गया एक पहला डेफिनेशन। दूसरा डेफिनेशन मैं आपको बताना चाहता हूं। सपोज आपका एच वन एलिमेंट है, फॉर एग्जांपल ये आपका एच वन एलिमेंट है, और दूसरा यहाँ पे आपका एच टू एलिमेंट है फ्रेंड्स, आपका ये पहला एच वन एलिमेंट है, दूसरा एच टू एलिमेंट है।
तो एक एलिमेंट से दूसरे एलिमेंट के बीच में जो डिस्टेंस है, देखो फ्रेंड्स, पहला एच वन एलिमेंट है और दूसरा एच वन एलिमेंट है, पहले वाला एच वन एलिमेंट और दूसरे वाला एच वन एलिमेंट, इनके दोनों के बीच में का डिस्टेंस को भी बोला जाता है मार्जिन। फ्रेंड्स, इनको भी मार्जिन बोला जाता है, ठीक है ना। दो डेफिनेशन मैंने आपको बताई, कौन सी? पहली डेफिनेशन क्या बोली मैंने, ये एच टी एम एल पेज है, है ना, इस पेज के अंदर, इस पेज के अंदर आपका एच वन टैग है, ठीक है, एच वन टैग है, तो एच वन टैग में बहुत सारी लेयर्स है, जैसा मैंने डिस्कस किया, टोटल कितनी लेयर है आपको पता है, ठीक है। तो एच टी एम एल एलिमेंट जो है, तो ये जो पेज है, ब्राउजर का पेज है, एच टी एम एल पेज है, इसमें जो डिस्टेंस है, ये बॉर्डर है, बॉर्डर के बाद मार्जिन आती है ऐसे, है ना। तो ये डिस्टेंस को हम बोलते हैं, इस डिस्टेंस, डिस्टेंस को ही बोलते हैं, बॉर्डर है, इस डिस्टेंस, डिस्टेंस को हम मार्जिन बोलते हैं फ्रेंड, इस डिस्टेंस को ही हम मार्जिन बोलते हैं फ्रेंड्स, ये आपने समझना है इस पे, ठीक है। तो इसको ही Box Model बोला जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। अब मैं एक एक चीज को और एक्सप्लोर करूंगा आपके लिए, राइट। तो ये जो एच टी एम एल पेज होता है ना फ्रेंड्स, देखो फ्रेंड्स, ये जो एच टी एम एल पेज होता है ना, आ, इस एच टी एम एल पेज के अंदर लेटेस्ट से आपका एक, आ, एच टी एम एल एलिमेंट है, एच टी एम एल एलिमेंट है, ये आपका एच टी एम एल एलिमेंट है। तो मैंने जैसे कि बोला, कोई भी H T M L element, आ, एच वन टैग हो सकता है, एच टू टैग हो सकता है, स्पैन टैग हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, राइट। अब ये S, H T M L element जो है ना, इसके अंदर सबसे पहला जो एलिमेंट होता है इसको बोला जाता है, आपको पता है कि पो-, इसको बोला जाता है कंटेंट। इसको क्या बोला जाता है? कंटेंट। एक बार मैं आपको बता रहा हूं, कंटेंट। और उसके बाहर का जो एलिमेंट होता है, इसके बाहर का एलिमेंट है, इसके बाहर कौन है, इसके बीच में कौन है? पैडिंग। फ्रेंड्स, इसके बीच में है पैडिंग एलिमेंट, उसका नाम पैडिंग है, राइट। और इसके ऊपर कौन है, तो इसके ऊपर जो होता है फ्रेंड्स वो होता है बॉर्डर। इसके ऊपर कौन होता है फ्रेंड्स? इसके ऊपर बॉर्डर होता है, ठीक है। उसके बाद उसके ऊपर मार्जिन होता है फ्रेंड्स। बॉर्डर होने के बाद इसके ऊपर मार्जिन होता है, जैसे कि मैंने आपको बताया अभी, ठीक है। इसके ऊपर मार्जिन होता है, राइट। तो ये टोटल कितने, टोटल फोर एचटीएमएल एलिमेंट होते हैं, content, padding, border and margin. अब आपको देखना है ये जो एचटीएमएल एलिमेंट है ना, तो जो कंटेंट का पार्ट है, कंटेंट से लेके ये जो साइड है, देखो फ्रेंड, ये वाली साइड, ये वाली साइड, ये वाली साइड, ठीक है, ये वाली साइड और ये वाली साइड, देखो मैंने कुछ ऐसे क्रॉस किए यहाँ पे, है ना, कुछ एरो हेड निकाले हैं मैंने। तो ये जो होता है तो इसको बोला जाता है, ये कौन सी पोजीशन है फ्रेंड, ये वाली पोजीशन कौन सी है, टॉप मोस्ट पोजीशन है। कौन सी पोजीशन है, टॉप मोस्ट पोजीशन। ये वाली कौन सी पोजीशन है, बॉटम पोजीशन। ये वाली कौन सी पोजीशन है, लेफ्ट पोजीशन। ये वाली कौन सी पोजीशन है, राइट पोजीशन। फ्रेंड्स ये वाली कुछ पोजीशंस है। तो इसके इस, इस पोजीशंस में, इस पोजीशंस में जो टॉप वाली पोजीशन है इसको बोला जाता है टीपी। फ्रेंड्स इसको बोला जाता है TP. TP stands for top padding. इसकी बॉटम वाली जो पोजीशन है इसको बोला जाता है BP. BP means blood pressure नहीं, बॉटम पैडिंग, ठीक है, बॉटम पैडिंग। उसके बाद यहाँ पे है R, R P, right padding. यहाँ पे है LP, LP stands for left padding. Friends ऐसे कुछ है। पैडिंग में चार पार्ट है, top padding, bottom padding, right padding, left padding. उसके बाद ये जो है ये रीजन बॉर्डर का रीजन है। देखो फ्रेंड्स ये बाकी का रीजन किसका है, बॉर्डर का है। तो बॉर्डर के रीजन में भी ऐसे ही होता है फ्रेंड्स, बॉर्डर के रीजन में भी ऐसे ही होता है। कलर में लगे तो चेंज कर देता हूं। बॉर्डर में भी ये जो पोजीशन है, ठीक है, कौन सी पोजीशन है आपको भली भांति पता है, ठीक है, ये आपकी बॉर्डर है। तो बॉर्डर के, बॉर्डर में जो टॉप है इसको बोला जाता है TB, TB stands for top border. उसके बाद TP, TP stands for, uh, BP, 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 one second, border जो है ना, uh, बॉटम बॉर्डर, बीबी बोला जाता है, बॉटम बॉर्डर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लेफ्ट बॉर्डर, राइट, यहाँ पे जो है वो है राइट बॉर्डर, ठीक है, लेफ्ट बॉर्डर, राइट बॉर्डर। वैसे मार्जिन का भी होता है फ्रेंड्स, वैसे मार्जिन का भी होता है। तो मार्जिन में क्या रहता है, देखो, देखो फ्रेंड्स, मार्जिन में भी ऐसे ही हम कुछ इस तरह से हम इस मार्जिन को भी डिफरेंशिएट कर लेते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। तो मार्जिन में कौन सा पार्ट है, उस ऊपर का जो मार्जिन है टी, टॉप मार्जिन टीएम, नीचे कौन सा है bottom margin BM, right margin RM और left margin LM. Friends ये एचटीएमएल एलिमेंट है और एचटीएमएल एलिमेंट्स को भी सेपरेट किया गया है। देखो मार्जिन्स में, राइट मार्जिन है top margin, bottom margin, left margin, right margin. उसके बाद बॉर्डर, बॉर्डर है top border, bottom border, left border, right border. Padding, top padding, bottom padding, right padding, left padding. Content भली भांति उसी जगह पे, कंटेंट को कुछ दिया नहीं है। कंटेंट मीन्स है ना, कंटेंट का कुछ भी नहीं है, कंटेंट कंटेंट ही है सिर्फ। ये आपको समझना है, इसी को ही बोला जाता है Box Model.